2024 के विधानसभा चुनाव में तमाम उम्मीदवारों के द्वारा एडी चोटी तक का जोर लगाया जा रहा है। तमाम पार्टियों के नेता वो दावेदारी कर रहे हैं और उसी कड़ी की अगर हम बात करें तो इनेलो बसपा गठबंधन की तरफ से umed lohan लगातार पार्टी के लिए प्रचार कर रहे हैं। और एक बार ये तस्वीरें दिखाना चाहूँगा, जो इनेलो पार्टी को कमज़ोर समझते हैं, जो इनेलो पार्टी को ये समझते हैं कि शायद पहले एक सीट आई थी कि अब की बार कितनी रहेगी, जो सवाल उनके दिमाग में आता है वो जरा इस भीड़ को जरूर देख ले, उनको जवाब अपने आप ही मिल जाएगा। ये तस्वीरें देखिए और जहां तक हमारे कैमरे की नज़र जा रही है, जहां तक हम दिखा पा रहे हैं, वहां तक केवल और केवल umed lohan के जो समर्थक है वो यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, बीएसपी पार्टी के जो समर्थक है वो यहाँ पर नज़र आ रहे हैं और तमाम वो लोग जो इनेलो पार्टी में आस्था रखते हैं, इनेलो पार्टी को आगे बढ़ाना चाहते हैं, इनेलो पार्टी की सरकार लाना चाहते हैं, वो तमाम लोग umed lohan के साथ कंधे से कंधा मिलाकर बिल्कुल साफ तौर से narnaund halka के अलग-अलग गांव में देखे जा सकते हैं। umed lohan अभी हमारे साथ मौजूद है। उमेद जी, लगातार प्रचार जारी है, किस तरह का जन समर्थन मिल रहा है?
बहुत ज़्यादा। आप यहाँ भी देख रहे हो, पीछे जितने भी गांव में गए हैं, जो सोए हुए शेर थे लोक दल के, अभय सिंह चौटाला के, उन अंगड़ाई ले ली है। और narnaund हल्के में जो नतीजे पहले लोक दल के हक में आया कर दे, इसी तरह इस बार भी नतीजा आओगा।
लेकिन अगर हम बात करें 2024 के लोकसभा चुनाव की, तो 2024 के लोकसभा चुनाव में काफ़ी सारा बदलाव देखने को मिला और जो लोकदल का जो वोटर था वो कुछ समय के लिए कहें या फिर कांग्रेस पार्टी के पक्ष में जाता हुआ नजर आया था।
उस चीज़ ने भूल जाओ, वह बडनी सर्कल कबड्डी का मैच था, यू छोटनी कबड्डी का मैच है, यू हम जीतेंगे।
जी, आप जीतेंगे। वहीं अगर हम बात करें रामकुमार गौतम की, तो अभी वो दावा कर रहे हैं कि एक बार और मौका दे दीजिए, दस हज़ार युवाओं को मैं रोजगार दूंगा।
देखो, अपनी अपनी बात कहने का सबको हक है, गौतम साहब को भी हक है, और बहुत बड़े बड़े इससे भी ज़्यादा बड़े वादे कर गए थे, तो वो भी अपनी बात कम है, अच्छी बात है।
लेकिन वो आज हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सैनी से और पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर से भी मिले हैं रामकुमार गौतम, हो सकता है कि आपके सामने बीजेपी का चेहरा बन जाए।
कोई बात नहीं, वो तो हमेशा से लड़ते रहे हैं चुनाव, इस बार भी लड़ेंगे तो स्वागत है उनका, बुजुर्ग हमारे तो।
वहीं अगर हम बात करें बीजेपी की, तो बीजेपी की तरफ से एक एप्लीकेशन लगाई गई है, जैसे कहते हैं कि परीक्षा की तिथि जारी कर दी गई है, परीक्षा की डेट निर्धारित कर दी गई है, उसके बाद कोई बच्चा कहे कि मेरी तैयारी नहीं है, ऐसे ही डेट बदलने की बात कही जा रही है कि कुछ तैयारियां रहती है।
उसमें तो चुनाव आयोग फैसला करेगा, उनने कोई छुट्टी वगैरह का लंबी का कोई आधार बनाया है, उस पर तो उनने लीगली अपना आप चुनाव आयोग ही देखेगा।
जी, वहीं अगर हम बात करें जन समर्थन की और गठबंधन की, तो क्या लगता है बसपा के साथ जो गठबंधन था वो किस तरीके से चला है?
घीर शक्कर वाला काम हो रहा है।
घीर शक्कर नहीं मिल जा रहे हैं, न्यू हो गया हम तो आपस में। प्रधान जी के लिए करो बात, आपका होंगे उरे, हमारे अध्यक्ष हैं हल्का के बस आगे।
आइए जी। भाई साहब, कैसा जन समर्थन मिल रहा है?
बढ़िया जन समर्थन मिल रहा है जी जनता का, बहुत बढ़िया प्यार मिल रहा है, बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया। तो अब की बार narnaund halka में क्या कुछ रहने वाला है?
हाँ, narnaund halka में गठबंधन के झोली में हमें ये सीट डालेंगे पक्का, कोई रोकने वाला नहीं।
पक्का?
अब
अच्छा, अ, कैप्टन अभिमन्यु भी दावा कर रहे हैं, र-, अ, डॉक्टर अजय चौधरी भी दावा कर रहे हैं, अब रामकुमार गौतम भी हो सकता है चुनावी मैदान में कुछ।
लोकतंत्र है, दावा तो सभी करते हैं, आप भी कर लो, आपने कौन नाटे, लेकिन जीत पक्की है गठबंधन की अब की बार, umed lohan जी।
जी, गठबंधन की umed lohan. देखिए, एक बार फिर मैं दिखाना चाहूँगा कि देखिए तमाम जो लोग हैं वो आज यही कहते हुए नजर आ रहे हैं कि गठबंधन, अ, सरकार के तहत, जी हाँ, अगर हम बात करें आगामी सरकार की तो गठबंधन, अ, जो है इनेलो का और बीएसपी का, उसकी सरकार बनेगी। और narnaund vidhansabha क्षेत्र से umed lohan, जिसको कि आप देख सकते हैं लंबे समय से राजनीति में सक्रिय हैं। उमेद जी, लेकिन अभी तक जीत नसीब नहीं हो पाई।
जी। ये तो जन, जनता, जनता तय करती है जीत हार, तो जनता के बीच हाथ जोड़ के जावांगे। बीस साल पहले भी गए थे, आज भी सफर जारी है, संघर्ष जारी है। जनता ठीक समझेगी तो अपना निर्णय पक्ष में देवेगी, उम्मीद है देवेगी इस बार।
उम्मीद है। अ, जी, कुछ कह रहे थे आप?
मस्ट हाँ, मनु कह रहा था लिखित मारे पेन तो लिख के दे जा, गारंटी है इस चीज इस सीट की मारेगी।
क्या गारंटी?
चौधरी अभय सिंह चीफ मिनिस्टर बनेगा और दिवाली ने साढ़े सात हजार रुपये पेंशन बांटनी शुरू कर देंगे। सौ सौ गज के प्लाट, सौ सौ गज के प्लाट से हमने हमारे खेता मत कटवाने आ ये दावा हमारा।
कहीं ऐसा तो नहीं कि मोदी कहते थे कि 15 लाख खाते में आएंगे और 2 करोड़ रोजगार देंगे?
मोदी का दुष्यंत का मेरा आगे नाम में ना ले तो बस खत्म।
देखिए, ये तमाम वो लोग हैं जो umed lohan का जगह-जगह पर समर्थन कर रहे हैं, उनका हौसला बढ़ा रहे हैं। तमाम लोगों का यही कहना है कि अब की बार narnaund halka में बदलाव देखने को मिलेगा, परिवर्तन देखने को मिलेगा और इनेलो बीएसपी का जो गठबंधन है उस गठबंधन के तहत अब की बार बहुत अलग नज़ारा हरियाणा में देखने को मिलेगा। अ, इनेलो की सरकार बनेगी, गठबंधन की सरकार बनेगी। अब देखना ये होगा कि narnaund halka की जनता किसके ऊपर विश्वास करती है। बहरहाल एक बात तो तय है, ये देखिए आधी रात का समय है और आधी रात को भी किस प्रकार से umed lohan को जनता का समर्थन मिल रहा है, किस प्रकार से जो umed lohan के जो समर्थक है, इनेलो पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, बीएसपी के जो कार्यकर्ता हैं, वो किस प्रकार से कंधे से कंधा मिलाकर पूरे हलके में अलग-अलग गांव में जाकर जन समर्थन जुटा रहे हैं, आ, पार्टी के लिए प्रचार कर रहे हैं। अब देखना ये होगा कि narnaund halka की जनता किसके ऊपर विश्वास करती है और किसको विधानसभा में भेजती है। बहरहाल एक बात तो तय है कि इस 2024 के विधानसभा चुनाव में जो मुकाबला है वो काफ़ी रोचक होने वाला है और साथ ही साथ इंटरेस्टिंग भी होने वाला है। अब देखना ये होगा कि क्या कांग्रेस पार्टी की तरफ से कौन सा चेहरा चुनावी मैदान में उतरता है और किस किस के बीच में मुकाबला होता है और कौन टिकट न मिलने के बाद निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में ताल ठोकता है। बहरहाल ये निश्चित है कि जो लोग इनेलो पार्टी को कमज़ोर आंक रहे थे वो लोग बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट अमित आशीष के साथ अजय लोहान, Bindas Haryana.